हाई गाईज वेल्कम बैक टू माई चैनल गाईज मेरी सीरीज में मैं आप लोगों कुछ स्टेप बाई स्टेप इजी मेथट के तुरू MS पेइंट करना सिखा रही हूं मगर क्लास स्टार्ट होने से पहले प्लीज मेरी चैनल को लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर कर दीजेगा और अगर आप चाहते हैं आप मेरी वेडियो सबसे पहले देखें तो बैल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा और अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे अबैकस का कोर्स करके बड़े बड़े नमबरों का कैलकुलेशन माइन में ही विदिन सेकेंड्स कर पाएं तो हमारे एंचेचियू टैवा एकैडमी में फ्री डेमो क्लास जरूर बुक कर लीजेगा और अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे कोडिंग क्लास करके बचपन में ही गेम डिवलपर बने तो इंट्रोड़क्टरी क्लास जरूर बुक कर लीजेगा फोर नमबर स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है तो चलिए अब हम क्लास स्टार्ट करते हैं आज के बेक्ग्राउंड के लिए फ्रेंड्सम कर्व सेप यूज करने वाले हैं कर्व सिलेक्ट कीजिए फिर सही पोजीशन में आके लेफ्ट बटन प्रेस करके ड्रैक करना है आपको माउस पॉइंटर एंड पॉइंट तक उसके बाद आपको लेफ्ट बटन रिलीस करके सेंटर में पहुँचना है फिर आपको नीची की तरफ करसर को ड्रैक करना है उसके बाद सही शेप मिल जाने के बाद आपको लेफ्ट बटन वापस से प्रेस करना है वापस से left button press करने के बाद friends आप position change कर सकते हैं एक बार position final हो गई उसके बाद आपको shape के बाहर जाके single click करना है same यही step आपको हर curve के लिए repeat करना है उसके बाद fill color option यूज़ करके आपको ये सारे color fill करने है friends अगर आपके palette में ये shade नहीं है तो आप edit color में जाकर के color select कर सकते हैं मैंने पहले के classes में बताया है edit color कैसे use करते हैं आप देख सकते हैं फिर आपको watercolor brush यूज़ करना है और black color यूज़ करके आपको ढीचे हलका सा black color fill करना है black color fill हो जाने के पाद friends हमें color mix करना है उसके लिए हम resize option में जाएंगे और vertical में one लिखेंगे फिर same यही step आपको three times follow करना है मगर आपको first time आपको vertical में one लिखना है और उसके बाद जितनी बार आप step follow करें उसमें 455 लिखेंगे फिर select all करके नीचे से उसे drag करेंगे फिर copy और paste करना है paste करने के लिए आपको नीचे आपको इसे paste करना है और फिर हमारा background ready हो जाएगा friends background ready होने के बाद हमें black color से नीचे line बनानी है friends middle में और mountain का shape देना है इस बार हम water color brush और air brush यूज़ कर रहे हैं complete painting में आप चाहें तो कोई और brush भी यूज़ कर सकते हैं according to your choice friends जब हमारा mountain black color का बच जाएगा तो फिर हम green color से भी mountain बनाने वाले हैं और इसके लिए आपको green color के 3-4 shades चाहिए जो आप edit color में जा करके select कर सकते हैं और अपने palette में add कर सकते हैं friends कोई भी drawing बनाने के लिए आपको left button को press करके mouse को drag करते जाना है तो जहाँ जहाँ आप drag करते हैं वहाँ वहाँ color फिल हो जाता है इस तरीके से हमें mountains बनाने हैं friends और mountain बनाने का एक simple trick है कि आप same color के 3-4 आसपास के shade ले ले ठीक है और फिर उसे mix करें और mix करने के पाद last में air brush से जहाँ जहाँ line clear दिखाए दे रही है वहाँ air brush से जिस color की line है उससे मिलते जुलते shade से air brush से fill करें इससे line clear नहीं दिखेगी और ऐसा लगेगा आपने बहुत अच्छे से color को mix किया है कैज बहुत अच्या के से जहाँ जहाँ झास बाहँ है जब जब धनऴ में लेक है कैज करें इस बाहँ है अब आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मैंने Airbrush के help से जितनी भी clear lines दिख रहे थे उसे mix कर दिया है बहुत simple सा trick है friends जिस color की line है उसे एक set dark या एक set light आपको Airbrush यूज़ करना है जहां पे भी आप यूज़ करेंगे वहां पे बहुत अच्छा सा color mix का shade आजएगा सेम यही चीज़ आपको mountain में भी और black वाली mountain में भी यूज़ करना है आज हमने Airbrush का बहुत सारा यूज़ किया है अब मैंने white color से उपर snow का shade बना दिया है almost done है अब moon बनाना है moon बनाने के लिए friends आपको fill में solid color और outline में no outline select करना है अगर आप ये दोनों option यूज़ नहीं करते हैं और bucket वाले fill color से shape बनाने का सोचते हैं तो ये option नहीं वो सो पाएगा एक बार जब हम background में color mix कर लेते हैं तो ये option काम नहीं करता तो same ये option यूज़ करके हम stars बनाएंगे star के लिए हम star shape select करेंगे और moon के लिए हम circle shape select करेंगे friends जब आपने ये बना लिया है moon उसके बाद आपको settings को वापस normal setting में रखना है otherwise आप कोई भी line या कुछ भी draw करेंगे तो वो visible नहीं हो पाएगा आप देख सकते हैं friends में line बनाना चाहा रही थी मगर वो visible नहीं था फिर मैंने settings में जाकर के उसे वापस से reset किया तब ये line visible है तो friends जब भी आपको solid shape बनाना हो like sun, moon, star तो आप fill option में solid color और outline option में no outline select करेंगे और जब आपका ये काम हो जाएगा उसकी बाद आपको outline में no outline को untick करना है और solid color को select करना है friends, boat के नीचे भी मैंने airbrush use किया है highlight करने के लिए क्योंकि जब भी कोई boat चलाता है तो नीचे पानी में movement होता है तो उसे ही highlight करने के लिए हमने airbrush use किया है friends, अगर वीडियो सच में आपको beneficial लग रही है तो like, share और subscribe करना मत भूल जाएगा और last में painting complete होने के बाद में save करना मत भूलिएगा friends, अगर आप finger abacus की भी classes देखना चाहते हैं तो मेरे finger abacus की videos की series देख सकते हैं जिससे कि आप finger में ही बड़े बड़े number का calculation within seconds कर पाएंगे अब painting almost done हो गई है friends चाहे तो आप इसमें और भी चीज़ें add कर सकते हैं like a birds भी add कर सकते हैं और भी boats you add कर सकते हैं और पानी में movement भी show कर सकते हैं और last में save option क्लिक करके drawing को save करना जरूर याद रखेगा stay tuned friends see you in the next video bye bye झाहे